So we were at fooding business. तो अगर आप एग्जाम्पल हम ले रहे हैं फूडिंग बिजनेस, तो अगर आप फूडिंग का बिजनेस स्टार्ट करो तो इनिशियली आपको क्या चाहिए? आप ऐसे ही तो स्टार्ट कर नहीं सकते। आप अगर एक पूरा रेस्टोरेंट खोल रहे हो तो आपको स्पेस चाहिए, राइट? आपको वहाँ पे पूरे रॉ मटेरियल्स चाहिए। तो आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, जो आपका फूड का बिजनेस है, हम सपोज उसको रेस्टोरेंट को नाम दे देते हैं फूड, ठीक है? तो इस फूड के बिजनेस को आपको पैसे देने पड़ेंगे, क्योंकि हमने क्या बात की थी, आप एक्स वाई जी, आपका नाम है एक्स वाई जी, आप एक अलग एंटिटी हो, एक अलग इंसान हो, और ये जो फूड जो हमारा रेस्टोरेंट है वो एक अलग इंसान है, राइट? तो आप अगर इस रेस्टोरेंट को स्टार्ट करना चाहते हो तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, इस रेस्टोरेंट के अंदर आपको पैसे डालने पड़ेंगे, तभी फिर ये आपको रेस्टोरेंट पूरे आपको प्रॉफिट अर्न करके दे सकता है, राइट? सो ये जो इनिशियल में इस बिजनेस के अंदर पैसे डाले जाते हैं उसको बोला जाता है कैपिटल, राइट? ये क्या हो गया, ये हुआ हमारे लिए कैपिटल, ठीक है। आगे हम एक चीज़ पढ़ेंगे तो उसकी थोड़ी सी चीज़ मैं अभी बता देती हूँ, क्योंकि हम क्या बोल रहे हैं कि ये जो एक्स वाई जेड है वो अलग है, ये जो फूड रेस्टोरेंट है अलग है, राइट? और हम क्या कर रहे हैं, ये एक इंसान ही है एक तरीके से, जिसके खाली हाथ पैर नहीं है, लेकिन ये इंसान है। तो हमने क्या बोला, ले फूड का बिजनेस, ये कैपिटल ले और मेरे को प्रॉफिट अर्न करके दे। तो फूड ये जो बिजनेस है इसको वापस से ये पैसा एक्स वाई जेड को देना पड़ेगा, क्योंकि ये दो इंसान है। सपोज आप दो एक अलग फ्रेंड समझ लो, एक ए बी सी और एक एक्स वाई जेड, ठीक है? आप ये दो फ्रेंड्स हो। एक्स वाई जेड ने ए बी सी को पैसे दिए कि ले मेरे को इसको डबल करके दे। कोई तो एक मूवी है जिसके अंदर ऐसा होता है ना कि एक किसी और दूसरी कंपनी को पैसे देते कि ले इसको डबल करके दे। तो वो जो ए बी सी है उसको कितना पैसा देना पड़ेगा, जो आपने इनिशियली दिया है वो साथ में डबल करके दे वो वाला भी, राइट? सो वैसा ही यहाँ पर भी है। X Y Z food restaurant को बोल रही है कि ले कैपिटल, ले एक लाख का कैपिटल और इसमें से मेरे को प्रॉफिट अर्न करके दे, ठीक है? तो अब ये जो फूड है उसको कितना पैसा देना पड़ेगा, एक तो एक लाख, साथ में जो प्रॉफिट है वो। एक बार के लिए हमें इतना ही ध्यान रखना है, ये फिर एसेट है या ये लायबिलिटी है, ये एक्सपेंस है या ये इनकम है, वो हम बाद में कैटेगराइज करेंगे, राइट? सो जैसे जैसे हम टर्मिनोलॉजीज पढ़ते जाएंगे हम सारी टर्मिनोलॉजी को कहीं ना कहीं कैटेगराइज करेंगे कि ये एसेट है, ये लायबिलिटी है, ये इनकम है या ये एक्सपेंस है। तो अगर हम कैपिटल की बात करें तो ये हमारे लिए, हमारे लिए मतलब ये बिजनेस के लिए एक तरीके की लायबिलिटी हो गई। क्यों? क्योंकि वो बिजनेस को वापस से उस पैसे को एक्स वाई जेड को देना पड़ता है। अभी के लिए हम इतना ही देखेंगे कैपिटल क्या होता है। एक बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए एक इंसान जो उस बिजनेस में पैसा डालता है, जो उस बिजनेस को पैसा देता है, उसको बोलते हैं कैपिटल, राइट?
नेक्स्ट ड्राइंग्स कैपिटल का एकदम अपोजिट हो गया ड्राइंग्स पहले कैपिटल का यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है, वो भी हम देखते हैं। यहाँ पर हम एग्जाम्पल ये रीड कर रहे हैं। To commence business owner has bought ten thousand cash six thousand of furniture goods of rupees eight thousand here the capital of owner will be twenty four thousand क्या बोल रहे हैं कि ओनर एक बिजनेस में क्या क्या लेकर आया? एज अ कैश लेकर आया फर्नीचर भी लाया और गुड्स भी लाया। तो एक बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जो भी चीज़ें उस बिजनेस में लाई जाती है उसको कैपिटल बोलते हैं। तो भले ही फिर वो कैश हो, वो या कोई एसेट हो या गुड्स हो, सारी चीज़ों को कलेक्टिवली क्या बोला जाएगा? Capital. Right. Coming to drawings, अब यहाँ पर ये हमारा फूड रेस्टोरेंट है और ये है हम एक्स वाई जी। हमने पूरे एक लाख इसको दे दिया, राइट। सपोज ये हमने इसको दिया फर्स्ट अप्रैल को। अब फर्स्ट अगस्त को हमें कुछ पैसों की ज़रूरत है, तो मैं इससे पैसे मांग भी सकती हूँ कि थोड़े से पैसे मुझे दो, जो मैंने एक लाख रुपए दिए थे उसमें से ट्वेंटी थाउजेंड मुझे पैसों की नीड है। तो ये जो पैसे इस फर्म से लेता है उसको बोलते हैं ड्राइंग्स। हमेशा हम इसके पॉइंट ऑफ व्यू से, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे, राइट, कि यहाँ पे ये जो पैसे इन्वेस्ट किए गए वो क्या हो गया, कैपिटल। ठीक है, जो यानी बिजनेस में पैसा लेकर आते हैं उसको बोला जाता है कैपिटल। और बिजनेस से जो वापस से पैसे लेकर जाता है ओनर उसको बोलते हैं ड्राइंग, राइट। तो दो वर्ड यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्टरी हमने पढ़ लिए, कैपिटल जो फर्म में इंट्रोड्यूस करेगा ओनर और ड्राइंग जो फर्म से लेकर जाएगा उसको बोलते हैं drawings, right. Next liability. Liability का मतलब छोटा सा एक हमने पहले भी मीनिंग देखा था। लायबिलिटी का मतलब होता है कर्जा, एक तरीके से कर्जा। बिजनेस को कोई भी पैसा किसी को भी देना बाकी है उसको बोलते हैं लायबिलिटी। फॉर एग्जाम्पल बिजनेस ने, हम अब जो बिजनेस है वो हम फूड रेस्टोरेंट ही लेंगे। तो ये जो बिजनेस है एफ आर, उसने बैंक से लोन लिया, ठीक है, कि जो ओनर है उसने तो पैस कैपिटल लेकर ही आया, पर वो कैपिटल भी कम था। ये है मैंने बनाया है बैंक। तो इस बिजनेस ने बैंक से लोन लिया, तो अगर बैंक से लोन लिया है तो वो लोन को वापस रिपे भी करना पड़ेगा, राइट। तो वो बैंक लोन क्या हो गया, लायबिलिटी। अब ये जो ओनर ने कैपिटल दिया है, एज ए कैपिटल दिया है फर्म को, तो ये कैपिटल भी फर्म को वापस से ओनर को देना पड़ेगा, तो वो क्या हो गया, लायबिलिटी, राइट। सो लायबिलिटी और एसेट एक हेड है, हम उसके अंदर चीज़ों को कैटेगराइज करेंगे। एक होती है लायबिलिटी और एक होते हैं एसेट्स। लायबिलिटी और एसेट, तो हर एक चीज़ या तो लायबिलिटी हो सकती है या फिर एसेट्स हो सकते हैं। लायबिलिटी क्या होती है, ऐसा जो भी अमाउंट जो फर्म को, जो एक बिजनेस को वापस किसी को देना है, कैपिटल एक लायबिलिटी है, कैपिटल एक लायबिलिटी है। क्यों? क्योंकि इस फूड रेस्टोरेंट को ओनर को वापस से वो पैसे देने हैं, इसलिए कैपिटल लायबिलिटी है। बैंक लोन, जो फर्म ने बैंक से पैसा लिया है वो भी एक तरीके की लायबिलिटी है। क्यों? क्योंकि वो पैसा बिजनेस को, फूड रेस्टोरेंट को वापस से बैंक को देना है। क्रेडिटर, क्रेडिटर भी एक लायबिलिटी है। क्यों? क्योंकि हमने अभी जो सामान खरीदा है उसके अभी तक पैसे नहीं दिए हैं, यानी किसी को अभी मेरे को पैसे देने बाकी है। अब चाहे वो शॉप वाला हो या कोई और इंसान हो, अगर हमें किसी को भी कोई भी पैसे देने बाकी होते हैं, हमें मतलब बिजनेस, फूड रेस्टोरेंट, अगर फूड रेस्टोरेंट को किसी को भी पैसे देने बाकी है तो वो क्या हो जाएगा, लायबिलिटी। तो अभी तक हमने यहाँ पे तीन टर्म्स पढ़े थे, कैपिटल, बैंक लोन और क्रेडिटर। तो ये तीनों चीज़ क्या हो गई, लायबिलिटी। क्योंकि कैपिटल में किसको वापस से पैसा देना है, ओनर को। ओनर ने फूड रेस्टोरेंट को पैसे दिए कि मेरे को प्रॉफिट कमा के दे, फूड रेस्टोरेंट बोलेगा ठीक है, एक्चुअल में नहीं बोलेगा, लेकिन फूड रेस्टोरेंट को क्या करना है, पैसे कमा के देने। तो वो जो कैपिटल है वो एक्चुअल में ओनर को वापस से पे ऑफ करना है, इसीलिए कैपिटल फूड रेस्टोरेंट के लिए लायबिलिटी है। बैंक लोन, फूड रेस्टोरेंट ने बैंक से लोन लिया, अब ये लोन वापस पे करना है, इसीलिए ये लायबिलिटी है। कोई भी तरीके का लोन हो, किसी से भी लोन लिया हो, वो हमेशा क्या होगी, लायबिलिटी। क्रेडिटर क्यों लायबिलिटी है, अगेन आप थोड़ा सा सोचो, क्रेडिटर इसीलिए लायबिलिटी है क्योंकि हमने किसी से गुड्स खरीदे लेकिन हमें पैसे देने बाकी है, हमारे सर पे अभी भी कर्जा है कि मुझे पैसे देने बाकी है, इसीलिए जो क्रेडिटर है वो भी हमारे लिए लायबिलिटी होगा। तो हमें अभी, हमने अभी दो चीज़ देखी कि दो में कैटेगराइज करेंगे, लायबिलिटी या एसेट। कोई भी चीज़ लायबिलिटी या एसेट हो सकती है या फिर एक्सपेंस और इनकम हो सकता है। हम कोई भी चीज़ को इन चार चीज़ों में कैटेगराइज करेंगे, राइट। सो यहाँ पर हमारा हो गया लायबिलिटी। लायबिलिटी का यहाँ पे और दे रखा है internal liability, external liability, current liability, non current liability. ये सारी चीज़ जो फर्दर क्लासिफिकेशन है वो हम एसेट्स होने के बाद में देखेंगे। तो एक बार के लिए हम ये वाले टॉपिक को अभी होल्ड पे रखेंगे। Next, now coming to assets. Assets क्या होते हैं? जैसा कि हमने बोला लायबिलिटी, दूसरी तरफ है एसेट। लायबिलिटी अगर हमारे लिए कर्जा होता है तो एसेट हमारे लिए क्या हुआ, कोई भी तरीके का इकोनॉमिक बेनिफिट जो हमें जिससे फ्यूचर में बेनिफिट होगा। जैसे कि क्या, जैसे कि फर्म ने, बिजनेस ने मशीन परचेज की है, तो अब मशीन से क्या होगा, बिजनेस को आगे फ़ायदा होगा, फ्यूचर में फ़ायदा मिलेगा। दो करोड़ की मशीन खरीद ली, अब उस मशीन से प्रोडक्शन होगा, वो गुड्स प्रोड्यूस करेंगे और वो उसको बेचेंगे, तो फ्यूचर में उनको फ़ायदा होगा, सही। फर्म ने लैंड खरीदा, फर्म ने फैक्ट्री खरीदी, तो इन सारी चीज़ों से क्या होगा, बिजनेस को इन फ्यूचर फ़ायदा होगा। वैसे ही डेटर्स, क्रेडिटर्स अगर हमारे लिए लायबिलिटी है तो डेटर्स हमारे लिए एसेट्स है। कैसे? क्योंकि डेटर्स से हमें फ्यूचर में पैसा मिलेगा। अगर मैं तुम्हारे शॉप वाले की बात करूं तो शॉप वाले ने क्या किया, तुम्हें सेल, तुम्हें प्रोडक्ट तो दे दिया, लेकिन पैसा कब मिलेगा, फ्यूचर में। तो फ्यूचर में कोई भी किसी भी चीज़ से फ़ायदा मिलने वाला होता है तो उसको हम सिंपली बोलते हैं एसेट्स, राइट। सो अगर मैं यहाँ तक अभी हमने पढ़ा, अगर मैं एसेट्स के कोई एग्जाम्पल दूँ तो हमारे पास क्या हो गए, मैंने मशीन एक एग्जाम्पल दिया, डेटर एक एग्जाम्पल हो गया, लैंड एक एग्जाम्पल हुआ, और कैश, बैंक, जितना भी पैसा फर्म के पास पड़ा है वो भी फर्म के लिए एक तरीके से एसेट ही है, राइट। सो ये हमारे हो गए कुछ example of assets. Types of assets, assets जो है वो अलग-अलग टाइप्स में डिवाइडेड है। Non current assets, current assets and fictitious assets. यहाँ पे तीन कैटेगरी दे रखी है, non current assets, current assets and fictitious assets. Non current asset के अंदर भी दो तरीके के एसेट्स आते हैं, tangible and intangible assets. Current assets के अंदर भी दो तरीके के एसेट्स आते हैं, liquid assets and real assets, right. So यहाँ पर ये जो मेन हेडिंग है वो है नॉन करंट एसेट, फिर उसके अंदर की कैटेगरी और दे रखी है टेंजिबल एंड इंटेंजिबल। फिर यहाँ पर मेन कैटेगरी है करंट एसेट्स, उसके अंदर की और दे रखी है liquid assets and real asset, and the last come to fictitious assets. तो ये सब क्या है, नॉन, ये जो सारे हैं वो टाइम के बेसिस पे, नॉन करंट और करंट, ये टाइम के बेसिस पे कैटेगराइज होते हैं। नॉन करंट मतलब ऐसे एसेट्स जो हमारे पास एक साल से ज़्यादा के लिए रहेंगे, एक साल से ज़्यादा के लिए रहेंगे, मोर देन वन ईयर, तो उनको बोलते हैं नॉन करंट एसेट्स। जो हमारे पास लेस देन वन ईयर के लिए रहेंगे उनको बोलते हैं current assets. Simple, non current assets, current assets. Non current जो एक साल से लिए के ज़्यादा रहेंगे, जैसे कोई मशीन है, मशीन हम कभी भी एक साल के अंदर अंदर नहीं बेच देते, तो मशीन हमारे लिए क्या हो गई, नॉन करंट एसेट्स। लैंड हमारे लिए क्या हो गया, नॉन करंट एसेट। अब बच्चों का क्वेश्चन आता है कि सपोज अगर हमने बेच दिया, एक साल के अंदर बेच दिया, तो फिर क्या?
ऐसा नहीं होता कि हमने बेच दिया, हम इंटेंशन देखते हैं कि हमने जो मशीन खरीदी है वो हमने क्या दो महीने के अंदर बेचने के लिए खरीदी है। अगर इसका आंसर यस है तो वो करंट होगा, लेकिन अगर इसका आंसर नो है कि नहीं, हमने उसको एक साल से ज़्यादा रखने के लिए खरीदी है, तो वो हमारे लिए हो जाएँगे नॉन करंट। करंट मतलब, करंट का मतलब क्या होता है वैसे? अभी के लिए, तुरंत, अभी प्रेजेंट सिचुएशन। नॉन करंट मतलब जो प्रेजेंट नहीं है। तो यहाँ पे प्रेजेंट के लिए उन लोगों ने वन ईयर का टाइम दिया है, राइट। अब यहाँ पे टेंजिबल नॉन करंट के अंदर यहाँ पे इन्होंने टेंजिबल और इनटेंजिबल बोला है। करंट के अंदर लिक्विड एसेट्स और रियल एसेट्स बोले। टेंजिबल का मतलब होता है ऐसे एसेट्स जिनको हम टच कर सकते हैं, ऐसे एसेट्स को बोलते हैं tangible assets. Example machine, right, example land, example factory, example cash. ये सारी चीज़ें क्या है जिनको हम टच कर सकते हैं। और ऐसे एसेट्स जिनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, जो उनको हम टच नहीं कर सकते, ऐसे एसेट्स को बोलते हैं नॉन टेंजिबल एसेट्स। एक सबसे अच्छा जो इसका एग्जाम्पल है वो है गुडविल। गुडविल मतलब फर्म की रेप्यूटेशन। आज जैसे हम बड़ी-बड़ी कंपनीज की बात करते हैं, हम रिलायंस की बात करते हैं, हम आईफोन की बात करते हैं, तो आईफोन जो इतना ज़्यादा महँगा है, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव है, वो क्यों है? क्योंकि आज उसकी मार्केट में रेप्यूटेशन है, आज उसकी मार्केट में गुडविल है, राइट। सो इस गुडविल को बोला जाता है नॉन टेंजिबल एसेट्स। इस रेप्यूटेशन को बोला जाता है, बोलते हैं ना इज्जत कमाने में बहुत टाइम लग जाता है, तो ये जो इज्जत है उसको अकाउंटिंग में वर्ड दिया गया है गुडविल। तो ये जो गुडविल है इसको बोला जाता है non tangible assets. Non tangible assets के और भी बहुत एग्जाम्पल है, लेकिन राइट नाउ हम गुडविल एज ए एग्जाम्पल लेंगे नॉन टेंजिबल एसेट्स का। अब क्यों नॉन गुडविल को नॉन टेंजिबल में डाला गया है? क्योंकि ये जो गुडविल है वो ऐसा नहीं होता कि भाई हमारी जो गुडविल है वो एक साल के लिए ही रहेगी, हमारी गुडविल छः महीने के लिए ही रहेगी। गुडविल तो जब तक हम है तब तक हमारी गुडविल रहेगी, तब तक हमारी बिजनेस की गुडविल रहेगी। इसीलिए गुडविल को नॉन करंट एसेट की कैटेगरी में डाला गया है, right. Next come to current assets. Current assets हमने पढ़ लिया, जो एक साल से कम के अंदर कम के होते हैं उनको करंट एसेट्स बोलते हैं। Example debtor, very good example is debtor. Debtor हम, अ, डेटर मतलब जिनसे हमें पैसे लेने बाकी है। तो अगर बिजनेस किसी को सेल करेगा तो बिजनेस क्या बोलेगा, तीन महीने का टाइम दे देगा, चार महीने का दे देगा, पाँच महीने का दे देगा। दो साल का टाइम तो किसी का देगा, किसी को देगा नहीं कि ठीक है जाओ तुम मेरे को दो साल में पेमेंट कर देना, राइट। एक साल से कम का ही टाइम देगा कि एक साल के अंदर तो आपको पेमेंट करना ही पड़ेगा। इसीलिए जो डेटर होते हैं उनको करंट एसेट्स बोला गया है, राइट।
और उसके बाद में हो गया बैंक बैलेंस भी हमारे लिए करंट एसेट्स होता है। हमारे लिए जो स्टॉक, हमारा जो भी कुछ बचा कुचा स्टॉक है जिस चीज़ का हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, फूड के अंदर, फूड इंडस्ट्री के अंदर कोई स्टॉक नहीं होता। सपोज हम पेंसिल का प्रोडक्शन कर रहे हैं, राइट, तो हमने इस साल में बनाई दस हज़ार पेंसिल, दस हज़ार में से नौ हज़ार पेंसिल हमने बेच दी, एक हज़ार पेंसिल अभी भी बाकी है, तो वो एक हज़ार क्या हो गया, स्टॉक, जिसको हम नेक्स्ट ईयर हम डेफिनेटली बेच देंगे, तो वो भी हमारे लिए क्या होता है, करंट एसेट्स। अब करंट एसेट्स को अगेन दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, liquid and real assets. Liquid assets का मतलब, लिक्विड एसेट्स वो एसेट्स होते हैं जो कि, अ, तुरंत मेरे शॉर्ट पीरियड में कैश में कन्वर्ट हो सकते हैं, राइट। ऐसे एसेट जो बहुत जल्दी, बहुत फटाफट कैश में कन्वर्ट हो सकते हैं। एग्जाम्पल इसका है बिल्स रिसीवेबल। बिल रिसीवेबल की हम अब बात अभी नहीं करेंगे, लेकिन bills receivable is an example of liquid assets. Real assets मतलब ऐसे एसेट्स जिनकी एक्चुअल में मार्केट में कोई वैल्यू होती है, राइट। ऐसे एसेट्स जिनकी मार्केट में वैल्यू होती है उनको बोला जाता है रियल एसेट। एसेट्स को बेच के, जो भी एसेट्स को बेच के अगर हमें कैश मिलेगा तो वो हमारे हैं real asset. Fictitious assets, fictitious assets मतलब हमें लगता है कि वो एसेट है लेकिन एक्चुअल में एसेट्स नहीं होते। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है। वापस हमें वो एसेट, हमें बैलेंस शीट में एसेट साइड में वो दिखेंगे एज अ एसेट, लेकिन एक्चुअल में वो एक फर्म के लिए एसेट्स नहीं होते। अगर हम उनको रियलाइज करने जाएंगे, अगर हम उनको बेचने जाएंगे तो हमें कितना पैसा मिलेगा, ज़ीरो, राइट। तो रियल एसेट और फिक्टिशियस एसेट सामने होते हैं। रियल एसेट का मतलब ऐसे एसेट्स जिनको बेच के कुछ ना कुछ पैसा मिलेगा। फिक्टिशियस एसेट्स मतलब ऐसे एसेट्स जिनको बेच के कोई पैसा नहीं मिलने वाला, लेकिन फिर भी वो हमारे लिए एसेट्स है, राइट। फिक्टिशियस एसेट्स का एग्जाम्पल मैं लूँगी एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस। जब फर्म स्टार्ट होती है तो एक बहुत ही हैवी एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस करती है और ये एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस को बोला जाता है फिक्टिशियस एसेट्स। अ, ये इस टॉपिक पे हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तब तक मैं चाहती हूँ कि सारे स्टूडेंट्स इस पे सोचें कि किस तरीके से एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस फिक्टिशियस एसेट्स हो सकता है। कोई इशू नहीं है, नहीं आए तो कोई बात नहीं, मैं बताऊंगी, लेकिन आप इस पे थोड़ा सा सर्च करना कि क्यों एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस को फिक्टिशियस एसेट्स कहा गया है, राइट। सो यहाँ पर हमारे हो गए एसेट्स। एसेट्स को हमने डिटेल में किया। लायबिलिटी का मैंने एक पार्ट बोला था कि लायबिलिटी हम एसेट्स के बाद करेंगे, तो हम उस लायबिलिटी पे भी आ जाते हैं। इंटरनल लायबिलिटी दो पार्ट्स में कैटेगराइज्ड है, internal liability and external liability. Again internal liability divided है current liability, non current liability. यहाँ पर भी है current liability and non current liability. Internal liability का मतलब।